देश में कॉटन की बुआई लगभग पूरी हो चुकी है, लेकिन भाव का क्या हाल है, आइए जानते हैं। मार्केट एक्सपर्ट्स के मुताबिक शॉर्ट टर्म में घरेलू हाजिर बाजार में कॉटन का भाव पैंतालीस हजार चार सौ पचपन रुपये से साढ़े सैंतालीस हजार रुपये प्रति गांठ के दायरे में कारोबार कर सकता है। हालाँकि कटाई की शुरुआत के साथ ही भाव धीरे धीरे कम होने लग जाएँगे और एक बार फिर से भाव चालीस हजार या फिर उसके नीचे लुढ़कते हुए दिखाई दे सकते हैं। जानकारों का कहना है कि निचले स्तर तक जाने के लिए भाव को पैंतालीस हजार चार सौ पचपन रुपये के नीचे गिरना होगा। दरअसल कॉटन में आई मजबूती के साथ ही देश के कपास उत्पादक इलाकों में भारी बारिश और कीड़ों की वजह से फसल खराब होने की खबरों के चलते भारतीय हाजिर बाजार में कॉटन की कीमतों में छियालीस हजार रुपये प्रति गांठ के ऊपर की मजबूती देखने को मिली थी। वहीं देखा जाए तो अगस्त में अभी तक कॉटन की कीमतों में करीब आठ फीसदी की तेजी आ चुकी है। लगातार बारिश ने कपास की फसल पर नकारात्मक असर डाला है और ऐसा लग रहा है कि कॉटन की कीमतों ने इस साल देश में अनुमानित ज्यादा फसल के आंकड़े को नजरअंदाज कर दिया है। पिछले एक पखवाड़े में आईसीआई कॉटन दिसंबर वायदे का भाव इक्कीस फीसदी तक बढ़ चुका है। दरअसल अमेरिका में कपास की फसल और एंडिंग स्टॉक में तेज गिरावट की आशंका के चलते कीमतों में मजबूती देखने को मिल रही है। उधर कच्चे तेल में गिरावट और अमेरिकी डॉलर में मजबूती की वजह से कॉटन की कीमतों में गिरावट देखने को मिली है। हालाँकि अभी कच्चा तेल और अमेरिकी डॉलर का कॉटन के साथ यह संबंध टूटता हुआ दिखाई पड़ रहा है। अमेरिकी डॉलर में जहाँ पहले कमजोरी देखने को मिली थी, वहीं बाद में मंदी के भय के चलते मजबूती देखने को मिल रही है। अमेरिका में कपास की फसल कमजोर रहने के साथ ही भारतीय फसल के आंकड़ों के बारे में अनिश्चितता की वजह से शॉर्ट टर्म में कॉटन की कीमतों में भारी उठापटक का माहौल बन सकता है। घरेलू बाजार में इस महीने के आखिरी तक या अगले महीने की शुरुआती पंद्रह दिन के भीतर बहुत कुछ स्पष्ट हो जाएगा, लेकिन अमेरिका में कपास की फसल ऐतिहासिक स्तर पर कमजोर रहने से वैश्विक बाजार पर इसका निश्चित रूप से नकारात्मक असर पड़ेगा। ताजा आंकड़ों के मुताबिक पिछले हफ्ते एक देश भर में कपास की बुआई एक सौ तेईस दशमलव दस लाख हेक्टेयर में हो चुकी है, जो कि पिछले साल की समान अवधि की तुलना में एक सौ सोलह दशमलव दो लाख हेक्टेयर की तुलना में छह फीसदी ज्यादा है। Bureau report, market times TV.